मेरे प्यारे देशवासियो, आज जब हम लोकल के लिए वोकल हो रहे हैं, तो दुनिया भी हमारे लोकल प्रोडक्ट्स की फैन हो रही है। हमारे कई लोकल प्रोडक्ट्स में ग्लोबल होने की बहुत बड़ी शक्ति है। जैसे एक उदाहरण है Khadi का। लंबे समय तक Khadi सादगी की पहचान रही है, लेकिन हमारी Khadi आज इकोफ्रेंडली फैब्रिक के रूप में जानी जा रही है। स्वास्थ्य के दृष्टि से ये बॉडी फ्रेंडली फैब्रिक है, अल्ल वेथर फैब्रिक है और आज Khadi फैशन स्टेटमेंट तो बन ही रही है। Khadi की पॉपुलैरिटी तो बढ़ ही रही है, साथ ही दुनिया में कई जगह Khadi बनाई भी जा रही है। Mexico में एक जगह है Oaxaca. इस इलाके में कई गाँव ऐसे हैं जहाँ स्थानीय ग्रामीण Khadi बुनने का काम करते हैं। आज यहाँ की Khadi Oaxaca Khadi के नाम से प्रसिद्ध हो चुकी है। Oaxaca में Khadi कैसे पहुँची, ये भी कम इंटरेस्टिंग नहीं है। दरअसल Mexico के एक युवा मार्क ब्राउन ने एक बार महात्मा गांधी पर एक फिल्म देखी। ब्राउन ये फिल्म देखकर बापू से इतना प्रभावित हुए कि वो भारत में बापू के आश्रम आए और बापू के बारे में और गहराई से जाना समझा। तब ब्राउन को एहसास हुआ कि Khadi केवल एक कपड़ा ही नहीं है, बल्कि ये तो एक पूरी जीवन पद्धति है। इससे किस तरह से ग्रामीण अर्थव्यवस्था और आत्मनिर्भरता का दर्शन जुड़ा है, ब्राउन इससे बहुत प्रभावित हुए। यहीं से ब्राउन ने ठाना कि वो Mexico में जाकर Khadi का काम शुरू करेंगे। उन्होंने Mexico के Oaxaca में ग्रामीणों को Khadi का काम सिखाया, उन्हें प्रशिक्षित किया और आज Oaxaca Khadi एक ब्रांड बन गया है। इस प्रोजेक्ट की website पर लिखा है the symbol of dharma in motion. इस website में मार्क ब्राउन का बहुत ही दिलचस्प इंटरव्यू भी मिलेगा। वे बताते हैं कि शुरू में लोग Khadi को लेकर संदेह में थे, परंतु आखिरकार इसमें लोगों की दिलचस्पी बढ़ी और इसका बाजार तैयार हो गया। ये कहते हैं, ये रामराज्य से जुड़ी बातें हैं। जब आप लोगों की जरूरतों को पूरा करते हैं तो फिर लोग भी आपसे जुड़ने चले आते हैं।